computer सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
आज का हमारा टॉपिक है MS Office। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे MS Office kya hota hai, MS Office का यूज़ क्या है और कहां-कहां इसका यूज़ किया जा रहा है आज के टाइम पे, ठीक है। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताऊं, MS Office का पूरा नाम होता है Microsoft Office। माइक्रोसॉफ्ट को ही शॉर्टकट में हम कहते हैं एम एस। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। MS Office क्या होता है, what is MS Office, full explanation, मतलब इसके कितने ब्रांच होते हैं उन सभी को भी हम डिटेल में कवर करेंगे और उन सभी का अलग-अलग क्या यूज़ है और कहाँ यूज़ करना है। MS Office is a application software. MS Office एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हम उन सॉफ्टवेयर को कहते हैं जो क्लाइंट के यूज़ के लिए बनाए जाते हैं, यूज़र को यूज़ करने के लिए बनाए जाते हैं। जैसे मान लो अगर मेरी एक दुकान है, आप मेरे दुकान से सामान परचेस करते हो तो आप मेरे कस्टमर हुए। तो ठीक इसी तरह से माइक्रोसॉफ्ट ने जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बनाया है MS Office, हम उसे यूज़ कर रहे हैं तो वो हो गया एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। आप चाहें तो क्लाइंट सॉफ्टवेयर भी कह सकते हैं। Which was developed and published by Microsoft in the year 1990। 1990 में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा इस सॉफ्टवेयर को डेवलप और पब्लिश किया गया था, ठीक है। किसके द्वारा? माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा MS Office को पब्लिश किया गया था। MS Office अपने आप में एक पैकेज है जिसमें बहुत सारे ब्रांच होते हैं, वह वो हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। It is widely used in business and educational sectors. अभी आप देख लो MS Office का ज़्यादातर यूज़ बिजनेस और एजुकेशन के सेक्टर में आज के टाइम पे किया जा रहा है। आप अपने स्कूल कॉलेज में भी देखते होंगे, वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। और जब आप जॉब करेंगे तो बिजनेस के सेक्टर में भी आप MS Office का यूज़ करेंगे। तो इसका यूज़ करके हम क्या-क्या कर सकते हैं, through which we can create, view and edit documents, spreadsheets, presentation and data entry on database. हम चार काम को नॉर्मली करते हैं MS Office में। डॉक्यूमेंट बनाना होता है, स्प्रेडशीट में काम करना होता है, प्रेजेंटेशन तैयार करना होता है या फिर डेटाबेस में डेटा एंट्री करनी होती है, तब हम MS Office का यूज़ करते हैं। और यही बेसिक काम भी होता है MS Office का। जब MS Office को स्टार्टिंग में लाया गया था, जब इसे डेवलप किया गया था, स्टार्टिंग में लाया गया था, तो ऑफिस के काम के लिए लाया गया था, इसीलिए इसका नाम रख दिया MS Office। मतलब माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप किया ऑफिस के काम के लिए, इसीलिए MS Office। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना है, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के जो फाउंडर है उनका नेम है बिल गेट्स, जो आज के टाइम पे बहुत ही अमीर इंसान में से एक है, ठीक है, रिचेस्ट पर्सन पूरे दुनिया के।
सीईओ कौन है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के? सत्या नडेला, ये सीईओ का नाम है, ठीक है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। उसके बाद अभी ms office का लेटेस्ट वर्जन क्या है मार्केट में? ms office 2019 आज का लेटेस्ट वर्जन है। ms office 2019 आज के टाइम पे हम जो यूज़ कर रहे हैं वो अभी का लेटेस्ट वर्जन है। तो ये हो गया ms office, उनके फाउंडर, सीईओ, लेटेस्ट वर्जन और इसका यूज़ क्या है। अभी चलो हम आपको ms office का अलग-अलग ब्रांच कितना होता है और उन सभी का यूज़ क्या है, कहाँ-कहाँ उनका यूज़ होता है, उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। Microsoft Office का पहला ब्रांच है ms word, जिसको आप बोलेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। सेकंड हो गया M S Excel, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, Microsoft Access. ये जो चार ब्रांच है ये बहुत ही बेसिक है और स्टार्टिंग में इन्हीं चार को लाया गया था जब ms office पैकेज को लॉन्च किया गया था माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से। तो ms word को लाने का मकसद क्या था? ms word का यूज़ करके हम किसी भी तरह का डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, जैसे रिज्यूमे, किसी को लेटर देना हो, एप्लीकेशन लिखना हो, सर्टिफिकेट डिज़ाइन करना हो, इनविटेशन कार्ड देना हो, इस, इस तरह का काम अगर आपको करना है ना तो आप इस डॉक्यूमेंटेशन काम को ms word यूज़ करके कर सकते हैं। M S Word M S Office का ही एक छोटा सा प्रोग्राम है, एक छोटा सा ब्रांच है। इसी तरह msexcel भी ms office का ही एक छोटा सा ब्रांच है। इसमें हम क्या कर सकते हैं, कोई भी अगर अकाउंटेंट होता है तो उसकी पहली पसंद होती है M S Excel. M S Office की पैकेज की अगर हम बात करें तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, सैलरी चार्ट तैयार कर सकते हैं, बिलिंग कर सकते हैं, स्टूडेंट का रिजल्ट कैलकुलेट करके निकाल सकते हैं, मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर सकते हैं। इसके साथ भी और बहुत सारे काम आप इसमें कर सकते हैं, ठीक है। फॉर्मूला लगा के आप बहुत आसानी से किसी भी काम को इसमें कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा ms excel. इसमें क्या होता है, स्प्रेड शीट होता है, रो कॉलम के फॉर्मेट में आपको इस तरह से बॉक्सेस दिए होते हैं जिन्हें हम सेल कहते हैं बॉक्सेस को, और यहीं पे हम डेटा फिट करते हैं। और जबकि ms word में क्या होता है, एक ब्लैंक बड़ा सा पेज रहेगा, इसी में हमें सारा काम करना होता है। अब बात करते हैं अपने थर्ड ब्रांच की, mspowerpoint, मतलब Microsoft PowerPoint M S Office का तीसरा ब्रांच है। ये क्या करता है, इसका यूज़ करके हम किसी भी तरह का प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। अगर आपको किसी को भी किसी भी टॉपिक के बारे में बढ़िया से समझाना है तब आप क्या कर सकते हैं, उसका प्रेजेंटेशन बना सकते हैं पावर पॉइंट यूज़ करके। इसमें आप text, image, sound, video, animation, इन सभी का यूज़ करके अपने पावर पॉइंट को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हैं। अभी हमारा लास्ट हो गया M S Access. M S Access हमारा ms office का चौथा ब्रांच है।
इसका भी एक अलग काम होता है। जिस तरह से इन तीनों का अलग अलग काम हुआ, इसका भी अलग काम होता है। एम एस एक्सेस मतलब डेटाबेस। अगर आपको डेटाबेस में काम करना है, डेटा एंट्री करना है, तब आप एम एस एक्सेस यूज़ करेंगे। आप यहाँ पे डेटाबेस क्रिएट कर पाएंगे, डेटा को एंटर कर पाएंगे। दो तरीके से आप डेटा एंट्री कर सकते हैं, बैक एंड और फ्रंट एंड। अगर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की मदद से डेटा एंट्री कर रहे हैं तो वो होगा बैक एंड। अगर आप डायरेक्ट एम एस एक्सेस का जी you I part access करके डेटा एंट्री कर रहे हैं तो वो होगा फ्रंट एंड। तो ये हो गए चार basic branch M S office के। इसके अलावा भी ms office के और बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं जो कि बाद में लाए गए हैं, पहले नहीं था, ठीक है। M S OneNote, M S Outlook, M S SharePoint और एम एस पब्लिशर, इन चारों को बाद में ऐड किया गया पब्लिक की डिमांड को देखते हुए, अपने क्लाइंट के रिक्वायरमेंट को देखते हुए। तो ये जो वीडियो मैंने बनाया है ये मैंने आपके रिक्वेस्ट पे बनाया है, आपके कहने पे बनाया है। अगर आप बोलोगे ना तो मैं M S Word, M S Excel, M S PowerPoint और एम एस एक्सेस का एक एक सेपरेट प्रैक्टिकल वीडियो भी आपके लिए बना दूंगा, जिसमें आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे हम आपको रिज्यूमे बना के दिखाएंगे, यहाँ पे हम कोई भी स्टूडेंट का रिजल्ट कैलकुलेट करना आपको सिखा देंगे, कोई भी बढ़िया सा पावर पॉइंट बनाना सिखा देंगे, पावर पॉइंट यूज़ करके डेटाबेस में काम करना भी हम आपको सिखा देंगे। अगर आप एक कमेंट करोगे तो डेफिनेटली चार वीडियो बनेगा इन चार ब्रांचेस के ऊपर। अगर अभी आपको सच में लगा हो कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा है, मैंने सभी पॉइंट्स आपको बताए हैं बढ़िया से, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, दोस्तों में अच्छे से शेयर करिए ताकि उनके पास भी ये वीडियो पहुंच सके, उनकी भी मदद हो सके। क्योंकि मैंने ms office kya hota hai से लेके ms office का यूज़, कितने ब्रांच होते हैं, उनके अलग-अलग काम क्या है, लेटेस्ट वर्जन, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के डेवलपर, सीईओ, सभी के नेम इस एक वीडियो में बताए हैं। वीडियो पसंद आया तो एक बार और कहता हूँ, लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल पे नए हो SUBSCRIBE कर लो।